जय माता दी दोस्तों, मैं Reetu Shukla आपका अपनी रसोई में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए इन आलू और मटर से बहुत ही टेस्टी नाश्ता रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। देखिए आलू को मैंने किस तरीके से काटा है, आपको इसी तरीके से काटना है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। मैंने इसे गोल गोल काटा है। देखिए आप अपने स्वाद के अनुसार से इसमें नमक डालिएगा। ये मैं हल्दी डाल रही हूँ इसमें। मैंने आधी चम्मच हल्दी डाली है। अब मैं इसमें थोड़ा सा काला नमक डालूँगी। दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। रेसिपी को आगे तक देखिएगा। ये मैंने पेरी पेरी मसाला डाला है थोड़ा सा। ये गरम मसाला है दोस्तों। ये मैं हींग डाल रही हूँ। अब मैं इसमें सरसों का तेल डालूँगी। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से सारे मसालों को डालकर इसमें अच्छी तरीके से मिला देना है। अब हम एक कढ़ाई में इसे डाल देंगे। इसमें अब तेल उल कुछ भी नहीं डालना है दोस्तों। डायरेक्ट जो हमने आलू और मटर तैयार किया है, उसे कढ़ाई गरम करके उसमें डाल देना है। आप आगे देखते रहिएगा कितनी अच्छी डिश बनकर तैयार होगी। इसे हमें ढककर पकाना है, बहुत ज़्यादा मत ढकिएगा। ये मैंने इसमें काश्मीरी लाल मिर्च डाली है थोड़ी सी कलर के लिए। दोस्तों थोड़ी देर ढक के पकाना, उसके बाद खोल, खुला करके पकाइएगा, वरना ये टूट जाएँगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा हमारी रेसिपी कैसी लगती है। और अगर रेसिपी पसंद आए तो आगे शेयर कीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने तीन हरी मिर्च इसमें डाली है। आप अपने स्वाद के अनुसार से डालिएगा, जितनी तीखी आपको पसंद होगी। दोस्तों इसे आप चावल, रोटी, पराठे के साथ खा सकते हैं और इसे आप चाय के साथ बनाकर खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है चाय या कॉफ़ी के साथ में। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे बनाकर। देखिए दोस्तों, मैं आपको सामने से दिखा रही हूँ, ये देखने में और खाने में दोनों में ही बहुत टेस्टी होती है। तो एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बहुत झटपट बनकर तैयार हो जाती है। ये देखिए दोस्तों, मैं एक प्लेट में से सर्व कर रही हूँ। बहुत छोटा सा वीडियो हो दोस्तों, क्योंकि बहुत जल्द बनकर तैयार हो जाती है रेसिपी। ये देखिए, हम एक प्लेट में इसे अच्छी तरीके से निकाल देंगे। लीजिए, मैं आपको सामने से दिखा रही हूँ ये किस तरीके से लग रहे हैं। इसे बहुत ढककर मत पकाइएगा, तब इस तरीके से खिले खिले बनेंगे। दोस्तों हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो हैं, आप जाकर एक बार प्लीज़ चेक कीजिएगा और अगर कोई वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके बताइएगा। ये देखिए, मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ आलू कितनी अच्छी तरीके से पके हैं। हमें बस इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा पकेंगे तो टूट जाएँगे। दोस्तों हमारे पूरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आगे किसी और वीडियो के साथ मिलते।